हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में आप लोगों का बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आप sound box खरीदने जाते हैं तो सबसे पहले sound box में आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। आप उससे कहेंगे कोई भी प्लाई मुझे इस प्लाई का दे दीजिए, तो वो आपको कह देगा कि हाँ इसी प्लाई का है। तो आपको कुछ नहीं कहना है, आपको sound box देखना है कि sound box हमारा किस टाइप से है, उसमें कौन सी प्लाई यूज की गई है, तो क्या चीज़ें आपको उसमें देखनी है वो आप वीडियो पर ध्यान से देखेंगे। और जो प्लाई होती है उसमें खनक नहीं आनी चाहिए। देखिए जो सपोर्टिंग इसमें डली गई है तो अंदर से आपको सपोर्टिंग देखना है, टुकड़े टुकड़े लगाए गए हैं, तो नीचे से ऊपर तक पूरी की पूरी एक पट्टी होना चाहिए, बिल्कुल नीचे से ऊपर से एक पट्टी से कनेक्ट होना चाहिए। और जो प्लाई है, प्लाई में हमारी गैपिंग नहीं होना चाहिए। जो उसकी प्लाई की लेयर होती है उसमें कोई भी गैपिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं तो उसमें जो कील वगैरह लगती है तो खाली स्थान में चली जाती है और हमारा डिब्बा जो जल्दी हिल जाता है। तो ये चीज़ हमको प्लाई में किसी प्रकार की गैपिंग हमको दिखाई देती है तो आप प्लाई को बिल्कुल भी नहीं कहें। प्लाई की जो फिनिशिंग होती है, फिनिशिंग भी अच्छी होना चाहिए। ऊपर की परतें निकली हुई दिखाई देती हैं किसी में, तो वो अब भी आप देख लें तो ऊपर की परत यदि निकली हुई है तो वो बिल्कुल बेकार है। अब देख लीजिए यहाँ पे जो गैपिंग आपको दिखाई दे रही है, देख लीजिए यहाँ पे जो गैपिंग दिखाई दे रही है, ये इस प्लाई में मान लीजिए इसके सामने कहीं कील आ जाती है तो क्या पकड़ लगाएगी वो यहाँ पे, तो इससे आपका डिब्बा जो बनेगा वो बिल्कुल ढीला बनेगा और ये किसी काम का नहीं रहेगा। आगे चल के एक दो चार दस प्रोग्राम करोगे पूरा का पूरा डिब्बा हिल जाएगा। इसके बीच का जो ये जैसे बेस बजेगा इसमें, तो बेस बजेगा तो धीरे धीरे इसमें गैपिंग और हो जाएगी और ये परतें आपस में जब बजने लगेंगी तो फिर क्या होगा कि हमारा जो साउंड होगा उसमें और ज़्यादा डिस्टॉर्शन आएगा और फटी हुई आवाज़ हमारे बॉक्स से आने लगेगी, पूरा का पूरा बॉक्स बजने लगेगा। तो इस तरह की हमें कुछ चीज़ें देखना है। आप कोई भी प्लाई का कह देंगे तो वो कह देगा हाँ भाई इसी प्लाई का बना हुआ है। और देखिए ये वाली प्लाई आप देखो दिखाते हैं, ये प्लाई आप देखिए इसमें कोई भी गैपिंग नहीं है, इसमें बहुत अच्छी प्लाई का यूज किया गया है इस बॉक्स में। तो आप इसको आसानी से देख सकते हैं कि इसमें कौन सी प्लाई का यूज है, तो हम देख के ही समझ सकते हैं, क्योंकि दुकानदारों के सामने आप कुछ नहीं जानते ना मैं कुछ जानता हूँ, वो लोग कुछ भी कर देते हैं। तो हमें केवल मटेरियल देखना है, मटेरियल देख के ही हम समझ लेंगे कि इसमें किस टाइप का जो यूज हुआ है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा बॉक्स है, ये जिसमें जो भी प्लाई यूज की गई है ये बहुत ही अच्छी प्लाई है। वो हमको सीधा है, इसमें कोई गैपिंग हमको इसमें नहीं दिखाई दे रही। देखिए यहाँ पे इसमें देखिए बिल्कुल शानदार इसकी जो लेयर है बराबर लेयर है, उसमें कोई भी गैपिंग नहीं है। तो ऐसी प्लाई कभी भी बजती नहीं है और इसमें बेस वगैरह और जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही बेहतरीन निकल के आती है। तो इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है कि हमारे जो प्लाई होती है तो प्लाई में किसी प्रकार की कोई गैपिंग नहीं होनी चाहिए और हमारे जो लेयर जो जुड़ी रहती हैं आपस में उनके बीच में कोई भी गैप दिखाई हमको ना दे। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल मजबूत आपको प्लाई में कोई गैपिंग दिखाई ना दे, तो यही प्लाई हमारे sound box के लिए बढ़िया होती है। देख लीजिए ये आपको दिखा रहा हूँ, इसमें कोई गैपिंग नहीं है। उन्नीस एम एम का यूज़ हुआ है इसमें, अठारह एम एम उन्नीस एम एम का। देख लीजिए आप नज़दीक से मैं दिखा रहा हूँ आपको, बिल्कुल शानदार प्लाई का यूज किया गया है। इस प्लाई में आपको कोई भी डिस्टॉर्शन कुछ भी नहीं आएगा और ये खनक नहीं आनी चाहिए। आप प्लाई में किसी प्रकार की टन की आवाज़, जैसे टन आप तो उसको ऊपर से टोकते हैं तो एक टन्नाहट नहीं आना चाहिए, आवाज़ दबी सी आना चाहिए। तो जब दबी सी आवाज़ आएगी तो समझ लेना ये आपका speaker box बहुत अच्छा बजेगा, साउंड पे कोई भी डिस्टॉर्शन आपका नहीं होगा। और यदि आपका स्पीकर आप ऊपर से ठोकते हैं वो एक टन टन की आवाज़ जैसे आती है तो समझ लेना कि इसमें हमारा साउंड अच्छा नहीं बजेगा, इसमें ना अच्छा बेस आएगा और ये हमारा डिस्टॉर्शन पैदा करेगा, हमारी आवाज़ को ख़राब करेगा स्पीकर की। तो स्पीकर की आवाज़ के साथ साथ डिस्टॉर्शन भी आएगा जिससे हमको प्रॉब्लम होगी। तो देख लीजिए ये साउंड में जो काम किया गया है, देख लीजिए पूरे नीचे से बिल्कुल पूरा डंडा लगा के इसको सपोर्ट दिया गया है ऊपर तक। देखिए पूरा कहीं जैसे आपने पहले स्पीकर में देखा तो उसमें आपको टुकड़े टुकड़े लगा दिए गए थे, लेकिन इसमें देखिए पूरा का पूरा सपोर्ट है। तो ऐसी सपोर्टिंग से हमारी बॉक्स की मजबूती ये हमारी चार गुनी हो जाती है। तो इस सपोर्टिंग से ही तो हमको जब भी हम बॉक्स खरीदने जाते हैं तो हम किसी भी प्लाई को नहीं जानते हैं, क्योंकि बाज़ार में हज़ारों प्रकार की प्लाई आती है, आप कुछ नहीं समझ पाएंगे, दुकानदार आपको जो कहोगे वो दे देगा और आपसे ज़्यादा पैसे ले लेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको जब बॉक्स खरीदना है तो आपको ये देखना है कि हमारी प्लाई हमारी किस टाइप की है। तो बस यही आप देख के इन चीज़ों का ध्यान रख के प्लाई का जो बॉक्स है वो आप खरीदें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जो अंदर से मजबूत हो, होनी चाहिए, जो प्लाई की देखिए आप फिनिशिंग आप देख रहे हैं अंदर से, तो ये प्लाई की जो फिनिशिंग दिख रही है फिनिशिंग प्लाई की होनी चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।